नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत करते हैं हमारे हिंदी YouTube चैनल में जिसका नाम है technical sambha. तो गाइस, बहुत सारे लोग मेरे से पूछ रहे थे कि आप mic कौन सा यूज़ करते हैं, आपकी वॉइस बहुत ही अच्छी आती है। तो बहुत सारे यूट्यूबर्स क्या है गाइस कि अपनी वीडियो बनाना जब स्टार्ट करते हैं तो mic की ज़रूरत होती है, क्योंकि mic ही मेन है और वॉइस मेन है आप लोगों की। जैसे कि आप लोगों को पता है, अगर आप लोग अभी मेरी वॉइस सुन रहे हैं तो अगर अच्छी ना आए तो आप लोग भी सुनेंगे नहीं, इंटरेस्ट नहीं लेंगे। तो mic बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो मैंने सोचा कि आज की इस वीडियो में बता दूँ कौन सा mic यूज़ करता हूँ, कितने का है और कहाँ पे मिल जाएगा, कैसे मिल जाएगा, सारी चीज़ें मैं बता दूंगा। और इस mic को गाइज मैं एक साल से यूज़ कर रहा हूँ, तो इसके बारे में सारी जानकारी दे दूंगा। तो जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पहली बार देख रहे हो तो वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइज, ये है boya का by m1 lavalier mic, जो कि मैंने आज से एक साल पहले जब मैंने अपनी वीडियो को बनाना स्टार्ट किया था तो ये mic मैंने अगस्त के टाइम पे लास्ट ईयर 2020 में ख़रीदा था। एक साल हो गया और बढ़िया तरीके से चल रहा है गाइज ये mic, और साउंड क्वालिटी भी इतनी ख़राब नहीं है, मैं कह सकता हूँ। अपने मोबाइल से ही वीडियो शूट करता हूँ तो ये mic मोबाइल में भी लग जाता है। इसके प्राइस रेंज की बात करें गाइस तो मुझे ये उस टाइम पर थोड़ा सा लॉकडाउन चल रहा था तो प्राइस घट बढ़ रहे थे इसके, तो मुझे ये एक हज़ार रुपये का पड़ गया था। लेकिन गाइस अभी इसका प्राइस साढ़े आठ सौ है और कभी-कभी तो गाइस इसका प्राइस साढ़े सात सौ रुपये भी मिल जाता है। तो ये गाइस mic बहुत ही अच्छा है, वॉइस इसकी सही आती है। साथ ही में अगर आप लोग इससे अपनी वीडियो को बाहर भी शूट करते हैं किसी प्लेस पर, जैसे कि सड़क पर या कहीं पर भी, तो वॉइस अच्छी आती है। साथ में अगर बात करें कि गाइज इसके बॉक्स के अंदर क्या-क्या देखने को मिल जाता है, अनबॉक्सिंग नहीं कर रहा हूँ गाइज, क्लियर आपको बातें बता रहा हूँ ताकि आपका भी टाइम वेस्ट ना हो। तो बॉक्स होता है, बॉक्स के अंदर एक यूज़र मैनुअल होता है, यूज़र गाइड जिसको बोलते हैं, जिसमें बहुत सारी बातें लिखी होती हैं और पढ़ भी सकते हैं आप लोग। और दूसरा होता है इसके अंदर एक वारंटी कार्ड, जिसमें एक साल की इसमें वारंटी दी होती है गाइस। और फिर बात करें अंदर हमारा mic होता है जो कि यहाँ पर लगा हुआ है, जिसकी वायर की अगर बात करूँ गाइस तो यहाँ पर दो मीटर तक की लंबी वायर मिल जाती है देखने को, बहुत ही अच्छा है, जिससे कि आप लोग अपनी फ़नी वीडियोस भी शूट कर सकते हैं, साथ में बहुत सारी वीडियोस भी शूट करते कर सकते हैं, कैमरा को दूर रख कर भी यूज़ कर सकते हैं। तीसरा अंदर की तरफ अगर गाइज मैं बताऊं तो इस mic को अगर आप लोग कैमरे में यूज़ करना चाहते हैं, कैमरे में लगाकर, कोई कोई डीएसएलआर में इसको यूज़ करता है, तो गाइज वहां पर एक पिन मोटी सी देखने को मिलती है जिसको लगाकर आप लोग इस mic को यूज़ कर सकते हैं। तीसरा अगर बात करें गाइज, एक बैटरी अंदर की तरफ देखने को मिल जाती है और बैटरी कहाँ पर लगती है आप लोग पूछेंगे तो इसके अंदर लगती है गाइज बैटरी। ये हमारा रिसीवर जिसमें हमारी वॉइस आती जाती है और बैटरी का यूज़ तभी होगा गाइज जब आप लोग अपना कैमरे में कनेक्ट करेंगे इस mic को, और यहाँ पर अपना बटन को आप लोग ऊपर और नीचे कर सकते हैं कैमरा, और यहाँ पर नीचे की तरफ मोबाइल देख सकते हैं आप लोग, लिखा होगा तो कैमरा और स्मार्टफोन, यहाँ पर दो ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। ऊपर नीचे कर लीजिएगा जिससे आप लोग अपना जो भी आप लोग जहाँ पे भी शूट करना चाहें वैसे कर सकते हैं। <clears throat> इस रिसीवर की बात करें तो ऐसे ओपन करेंगे इसको यहाँ से तो ये खुल भी जाता है।
और इसी के अंदर गाइज यहाँ पर बैटरी लगती है, अभी मैंने हटा रखी है क्योंकि कोई यूज़ नहीं है मेरे को उसका। और यहाँ पर ये mic का जो एक हुक टाइप का दे रखा है, जिसको आप लोग अपनी जीन्स में या अपनी शर्ट में पीछे की साइड पे लगा सकते हैं, जिससे कि आपका दिखेगा नहीं। अभी तो मैं वीडियो बना रहा हूँ टेबल पर, तो टेबल में साइड में रख दिया आपको, जिससे कि दिख नहीं रहा है। वायर की बात करूँ, वायर की क्वालिटी गाइज ठीक है और थोड़ी सी रफ है, तो ये इसको आप लोग बचा के रखिएगा थोड़ा सा, और उलझ जाती है। दो मीटर लंबी वायर है जैसा कि मैंने आपको बताया, तो वो एक अच्छी चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है कि लंबी है बट उलझ जाती है, तो इसको आप लोग बार बार सुलझाएंगे तो उससे अच्छा है सुलझाइए मत, ऐसे ही रखिए, मैं भी ऐसे ही रखता हूँ। फिर यहाँ पर एक boya का लोगो देखने को मिल जाता है और इससे आप लोग अपनी वायर को हर बार लपेट कर रख सकते हैं। जैसा कि पता होगा आप लोगों को ये क्या है, तो इससे लपेटिए, जो मर्जी करिए। तो इस mic का आगे की तरफ आप लोग देख सकते हैं mic लगा है, 3.5 mm का जैक है जो कि मेरे मोबाइल में लगा है। और वीडियो शूट करने के लिए इसमें आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी। आपके मोबाइल में जो कैमरा है उससे ये शूट नहीं हो पाएगी वीडियो, तो उसके लिए आपको ओपन कैमरा एक एप्लीकेशन आती है जिसको डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद उसकी सेटिंग में जाइए, वहाँ पर ऑडियो सेटिंग में जाने के बाद आप लोग इसमें आ, आप लोग मतलब सेकंड ऑप्शन एक्सटर्नल mic का ऑन कर दीजिएगा, जिससे कि आप लोगों की वॉइस अच्छे से शूट अच्छे से इसमें आ जाएगी मोबाइल में। आगे की तरफ mic है और एक पिन दी गई है जिससे मैंने इसको कॉलर पे अपने सेट कर लिया है। mic यहाँ पर लगा हुआ है। तो ये है वॉइस, आप लोग अपना वॉइस को अभी सुन रहे होंगे तो कैसी है आप लोग कमेंट करके बताना mic के साथ। अब मैं जो वॉइस बोलूँगा गाइज वो बिना mic के होगी, वो फ़ोन के आप लोग बोल सकते हैं कि स्पीकर से आएगी। तो मैं एक मिनट mic को यहाँ से हटाता हूँ। जो गाइज मैं बोल रहा हूँ वो आप लोग सुन रहे होंगे, तो वो मेरे फ़ोन के स्पीकर से, फ़ोन के mic से शूट हो रही है वॉइस। तो आप लोगों को कैसी वॉइस आ रही है आप लोग बता दीजिएगा कमेंट करके। और अब मैं एक बार फिर से mic लगाता हूँ। तो मैंने गाइज फिर से mic लगा दिया है, तो आप लोग अब जज कर सकते हैं दोनों क्वालिटी को सुनकर कि mic की mic की क्वालिटी कैसी है। अब रिव्यू की बात करूँ तो एक साल से गाइज मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, तो मेरे को बहुत ही अच्छा mic लगा है ये और क्वालिटी अच्छी है। साथ में गारंटी थी एक साल की कि ख़राब नहीं होगा, तो एक साल से तो चल ही रहा है, तो मतलब मेरे को बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। साथ में आगे की तरफ एक कुशन लगाने को, मतलब कुशन नहीं बोल सकते गाइज, वो एयर फिल्टर टाइप का होता है, वो मिलता है गाइज, वो भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। मैं उसको नहीं लगाता हूँ क्योंकि उससे थोड़ा सा वॉइस रुक रुक कर आती है, तो मैं इसको प्लेन ही यूज़ करता हूँ। तो ये थी इस mic के बारे में पूरी बात, और मैंने बता दिया कि मैं कौन सा mic यूज़ करता हूँ गाइज, आप लोग कमेंट करके पूछते रहते थे। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं गाइज, और इस mic को mic को खरीदने के लिए आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बाई कर सकते हैं, अच्छा है। रिव्यू सही देता हूं मैं गाइज हर बार, जो कि अच्छी चीज़ होगी उसी को बताऊंगा और ख़राब होगा तो नहीं बताऊंगा। तो भरोसा करके ले लीजिए, एक साल से मैंने भी यूज़ किया। यूट्यूब अगर आप लोग स्टार्ट कर रहे हैं तो mic अच्छा रहेगा आपके लिए। तो चलिए जल्दी से इस वीडियो को एंड करते हैं। Bye bye, Ram Ram, love you all, thank you guys for watching this video. मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, और चैनल को लाइक करना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Bye bye, love you all, thank you guys.